बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम क्लास, उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। क्लास आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर टेन और इसमें हम पढ़ेंगे Difference Equations के बारे में। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि डिफरेंस इक्वेशन होती क्या है। An equation that consists of an independent variable x, a dependent variable yx that is equal to y of x, यानी इन दोनों को इस तरह से लिखा जा सकता है। And one or several differences of the dependent variable yx as forward difference of y, second forward difference up to so on nth is called a difference equation. तो ये हमारे पास इसकी डेफिनेशन है और ये इसकी एग्जांपल है जिसको अगर हम इक्वेशन की फॉर्म में लिखें तो ये इस तरह से लिखी जाएगी। Capital F X Y first difference second difference up to so on nth difference, यानी जितने हमारे पास डिफरेंसेस इन्वॉल्व होंगे इक्वेशन में उससे हम यहाँ पर इस तरह कलेक्ट करके लिख सकते हैं। जैसे सिंपल फंक्शन लिखना हो तो हम एफ ऑफ एक्स लिख देते हैं, अगर पार्शियल फंक्शन लिखना हो तो उसमें अगर टू वेरिएबल्स हैं तो हम एफ ऑफ एक्स वाई लिख देते हैं। इसी तरह यहाँ पर अगर ज़्यादा हमारे पास इंडिपेंडेंट टर्म्स आ रही होंगी तो हम उन सबको इस फॉर्म में कलेक्ट कर लेंगे। अब डिफरेंस इक्वेशन है क्या? यहाँ पर देखें एक साइड पे हमारे पास डिफरेंसेस वैल्यूज़ होंगी और दूसरी साइड पे हमारे पास कोई आर्बिट्रेरी इक्वेशन होगी। तो ये हमारे पास डिफरेंस इक्वेशन का एक रिज़ल्ट है। ज़रूरी नहीं यहाँ पर इक्वेशन हो, यहाँ पर इस तरह से ज़ीरो के इक्वल भी वैल्यू हो सकती है, लेकिन एक साइड पे हमारे पास हमारी डिफरेंस की इक्वेशन हो, दूसरी साइड पे हमारे पास चाहे कोई सिंपल इक्वेशन हो, चाहे ज़ीरो हो या कोई कांस्टेंट नंबर भी हो सकता है। डिफरेंस इक्वेशन को इजीली सॉल्व करने के लिए हम हमेशा फॉरवर्ड डिफरेंसेस को शिफ्ट ऑपरेटर्स में शिफ्ट करेंगे और जब शिफ्ट ऑपरेटर में शिफ्ट करेंगे तो हम देखें इजीली इन तमाम वैल्यूज़ को वाई की टर्म्स में भी चेंज कर पा रहे हैं। इसलिए आपने ये वाली वैल्यूज़ भी याद रखनी है और शिफ्ट ऑपरेटर को किस वे में अप्लाई करना है वो तमाम लेक्चर भी आप एक दफ़ा रिवाइज़ कर लें न्यूमेरिकल वन की प्लेलिस्ट में से। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है order of difference equation. The order of a difference equation written in a form free from first difference, यानी ऑल डिफरेंसेस, यानी फर्स्ट ऑर्डर की बजाय ऑल डिफरेंसेस की हम यहाँ पे बात करेंगे कि फ्री फ्रॉम ऑल डिफरेंसेस हो is the difference between the highest and the lowest subscripts of the y's, यानी जितने भी हमारे पास हमारी इक्वेशन में वाई के सबस्क्रिप्ट्स होंगे उनमें से हायर में से लोएस्ट को माइनस करें तो जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास ऑर्डर होगा। Let's suppose हमारी ये इक्वेशन है। इस इक्वेशन का अगर हम Order फाइंड आउट करना चाह रहे हैं तो y का सबसे लार्जेस्ट सब्सक्रिप्टर है हमारे पास x plus three और लोएस्ट वैल्यू देखें तो वो है x। सो इनको माइनस करें तो x x से कैंसिल वैल्यू आ गई थ्री। सो ये डिफरेंस इक्वेशन जो है इसका Order हमारे पास थ्री है। यहाँ पर नोट करें ये जो हमारे पास फॉरवर्ड डिफरेंसेस में इक्वेशन थी ये भी हमारे पास डिफरेंस इक्वेशन है, लेकिन फॉरवर्ड डिफरेंसेस से चेंज करते हुए शिफ्ट ऑपरेटर के अकॉर्डिंगली हम इसको सेट करेंगे इस तरह y के सबस्क्रिप्ट्स के अकॉर्डिंगली। तो ये फाइनली हमारे पास बनती है हमारी डिफरेंस इक्वेशन, जिसे हम फर्दर सॉल्व भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है degree of difference equation. The degree of a difference equation written in a form free from forward differences, यानी कि जितनी भी फॉरवर्ड डिफरेंसेस हमारे पास हमारी इक्वेशन में हो उन तमाम फॉरवर्ड डिफरेंसेस को रिमूव करके हमने y को y के अकॉर्डिंग अपनी इक्वेशन को सेट करना है। यानी फॉरवर्ड डिफरेंसेस से शिफ्ट ऑपरेटर में कन्वर्ट करेंगे और शिफ्ट ऑपरेटर से y के सब्सक्रिप्शंस में चेंज करेंगे। उसके बाद हमारे पास जो वैल्यू आएगी y की हाईएस्ट पावर, वही हमारे पास हमारे डिफरेंस इक्वेशन की डिग्री होगी। तो ये दो चीज़ें आपने अच्छे से याद रख लेनी हैं। और ये आर्बिट्रेरी एक एग्जांपल है कि ये इक्वेशन गिवन है, इसमें अगर इसका डिग्री की वैल्यू को फाइंड आउट करें तो वो हमारे पास थ्री है, क्योंकि y की हाईएस्ट जो पावर है वो थ्री आ रही है। और नेक्स्ट अगर इसका Order चेक करें तो हाईएस्ट नीचे से सबस्क्रिप्ट हमारे पास x plus x plus two आ रहा है, x प्लस टू में से लोएस्ट फाइंड आउट करें तो ये x भी आ रहा है, x को माइनस करेंगे सो इसका Order आ गया टू। नेक्स्ट है हमारे पास solution of difference equation. A solution to a difference equation is any function which satisfy it, यानी कि जो हमारे डिफरेंस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। यहाँ तक इसकी ये डेफिनेशन है। इसके आगे चलें तो a general solution to a difference equation of order n involves n arbitrary constants, यानी कि अगर हम किसी भी डिफरेंस इक्वेशन को सॉल्व करें तो उसका जो फाइनल जनरल सॉल्यूशन आएगा उसमें उतने ही हमारे पास कांस्टेंट होंगे जितने कि हमारे पास उस डिफरेंस इक्वेशन का Order होगा। जिस तरह हम डिफरेंस, डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो जितने हमारे पास उसके रूट्स आते हैं उतनी ही हमारे पास उसके अननोन कांस्टेंट भी आते हैं उसके सलूशन में, उसके जनरल सॉल्यूशन में। तो सेम केस है यहाँ पे, जितना हमारा डिफरेंस इक्वेशन का Order होगा उतने ही हमारे जनरल सॉल्यूशन में कांस्टेंट होंगे। नेक्स्ट है particular solution. A particular solution to a difference equation is obtained from the general solution by giving particular values to the constant, यानी जो अननोन कांस्टेंट है उनको पार्टिकुलर वैल्यूज़ असाइन कर दी जाएं तो वह सॉल्यूशन हमारे पास पार्टिकुलर सॉल्यूशन बन जाएगा।
नीचे देखें वाई एक्स, ये हमारे पास एक इक्वेशन है, फाइनल उसका सोल्यूशन भी है, is the general solution to this, यानी ये नीचे हमारे पास डिफरेंस इक्वेशन है, इसका सोल्यूशन फाइंड आउट किया गया तो हमारे पास ये आ गया इसका फाइनल सोल्यूशन। और चेक करें इसका Order क्या है, x प्लस टू में से जब x को माइनस करें तो टू, इसलिए हमारे पास जिसका जनरल सोल्यूशन है उसमें टू कांस्टेंट आ रही हैं, कैपिटल ए और कैपिटल बी, ये इसके टू सॉल्यूशंस हैं। और अगर कैपिटल ए और कैपिटल बी को कोई सी टू वैल्यूज़ असाइन कर दी जाएं, जैसा कि ए को असाइन की गई फाइव और बी को असाइन की गई एट, तो ये बन गया हमारा पार्टिकुलर सोल्यूशन। नेक्स्ट है हमारे पास Formation of Difference Equations. आपने पहला फर्स्ट मेथड तो देख लिया कि अगर आपकी इक्वेशन में फॉरवर्ड डिफरेंसेस अवेलेबल होंगे तो आपने फॉरवर्ड डिफरेंसेस से शिफ्ट ऑपरेटर में कन्वर्ट करना है और फिर शिफ्ट ऑपरेटर से आपने वाई के सबस्क्रिप्ट्स जो हैं वो चेंज कर देने हैं, तो आपके पास आपकी डिफरेंस इक्वेशन आ जाएगी। लेकिन अब नेक्स्ट देखें for the difference equation corresponding to the family of curves, यानी अगर कोई इक्वेशन आपको दे दी जाए और आपको कहा जाए कि डिफरेंस इक्वेशन बनाएं, तो आपने सबसे पहले देखना है कि इसमें कांस्टेंट कितने हैं। अननोन कांस्टेंट के अकॉर्डिंगली हम अब अननोन कांस्टेंट को यहाँ से रिमूव करेंगे। ऑन the other side हम क्या करेंगे, हम इस इक्वेशन के फॉरवर्ड डिफरेंसेस फाइंड आउट करेंगे और फॉरवर्ड डिफरेंसेस को कलेक्ट करके इक्वेशन बनाकर फॉरवर्ड डिफरेंसेस को रिमूव करेंगे just to find the difference equation. ये हमारे पास है वाई एक्स, हमें कांस्टेंट रिमूव करने के लिए या फिर डिफरेंसेस फाइंड आउट करने के लिए, यानी फॉरवर्ड डिफरेंसेस भी अगर हमने फाइंड आउट करने हैं तो हमारे पास इस वाई एक्स की प्रीवियस कुछ ना कुछ वैल्यूज़ होनी चाहिए। सो, हम क्या करेंगे, इनिशियली ये मेथड सब के लिए सेम होगा। एक्स की जगह पर एक्स प्लस वन पुट किया और फिर एक्स की जगह पर ही एक्स प्लस टू पुट किया। इस तरह से हमारे पास ये थ्री इक्वेशंस बन गई है। ऑन the other side हमारे पास ये थ्री वैल्यूज़ बन गई और ये forward first order difference find out किया, x plus one minus y x, और ये हमारे पास इसकी इक्वेशन बन गई। नेक्स्ट अब हमने second order forward difference find out किया तो ये x plus two minus y x plus one कर लिया, ठीक है। ये टू हमारे पास फार्मूला का रिजल्ट आ गया, यहाँ पे इसको कन्वर्ट कर लिया हमने, ठीक है। सो ये आ गया हमारे पास plus y x is equal to two a. दोनों रिजल्ट्स फाइंड आउट कर लिए हमने, ये इन इक्वेशंस को यूज़ करते हुए फॉरवर्ड डिफरेंसेस फाइंड आउट कर लिए। इस इक्वेशन में से ये हमारे पास ए की वैल्यू आ गई, ए की वैल्यू हम अपने इस फर्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस में पुट करेंगे तो वहाँ से हमारे पास इजीली ये बी की वैल्यू आ गई। अब ये बी की वैल्यू और ये ए की वैल्यू, ये दोनों चीज़ें हम पुट करेंगे अपनी इस फर्स्ट इक्वेशन में जो कि हमें गिवन थी। इसमें ए और बी की ये वैल्यू पुट करेंगे तो ये हमारे पास हमारा हमारी इक्वेशन बन गई और ये नीचे इक्वेशन बनी है फॉरवर्ड डिफरेंस की। और नेक्स्ट हमने क्या किया, फॉरवर्ड डिफरेंस से इसको चेंज किया शिफ्ट ऑपरेटर के अकॉर्डिंगली वाइज के सबस्क्रिप्ट्स में, ये सबस्क्रिप्ट्स में अकॉर्डिंगली ये इसको चेंज कर लिया, which is the required difference equation. और ये हमारे पास भी एक जनरल सोल्यूशन है। Form the difference equation given by this where a b are arbitrary constants. यहाँ पर एन यूज़ किया गया है इसलिए यहाँ पर एन प्लस वन और एन प्लस टू की टू वैल्यूज़ फाइंड आउट कर ली। यहाँ भी कांस्टेंट जो है वो ए और बी टू वैल्यूज़ हैं। First forward difference, second forward difference हमारे पास ये एक मेथड है, ठीक है, कि किसी भी इक्वेशन को डिफरेंसेस में कन्वर्ट कर लिया जाए। सेकंड मेथड ये है हमारे पास कि हम इनको इस तरह से थ्री इक्वेशंस में कन्वर्ट करें। जिस तरह हम किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करते हैं उस वे में हमने क्या किया, इन तीनों को डिटर्मिनेंट में रखा और अरेंज कर लिया। अरेंज करते हुए हमारे पास अब यहाँ से हमने ये तीन इक्वेशन इस तरह सेट की कि ए बी जो है ये हमारे पास ऐसे कांस्टेंट नंबर्स हैं जिन्हें हमने यहाँ से रिमूव करना है। सो रिमूव करने के लिए हमने तीनों को बैलेंस करते हुए इक्वेशन में सेट किया। इस डिटर्मिनेंट को ओपन करेंगे तो साथ ही हमारा ये आंसर भी कंप्लीट हो जाएगा और ये हमारे पास हमारा आंसर है which is the required difference equation. So class आज तक का लेक्चर यहीं तक है। आपने इनको देखना है, डेफिनेशंस को याद करना है, इसका कॉन्सेप्ट समझना है। आपको कोई पॉइंट हो तो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट में इंशाल्लाह हम इसके सोल्यूशन को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। स्टे ब्लेस्ड, दुआ में याद रखिएगा।